और मैं अनिल और आप देख रहे हैं FS NEWS. जैसे कि देख रहे हैं बिहार में पंचायती चुनाव के जो न- नतीजे हैं वो आ चुके हैं और इसी बीच हमारी टीम पहुंच चुकी है पांडेयपुर पंचायत में, जहां पे हम एक ऐसे प्रत्याशी से मिलवाना चाहेंगे जिन्होंने बेबाकी से अपना बात रखा और वो चुनाव को विजय हासिल कर चुके हुए हैं। इन्होंने लगातार प्रयास किया तीन बार और ये हारने के बावजूद भी अपने चेहरे पे मुस्कान हमेशा बरकरार रखें। बहुत सारे प्रत्याशी होते हैं कि चुनाव हार जाने के बाद जनता के बीच से हट जाते हैं, उनके साथ नहीं रहते हैं और अपना पद बदल कर दूसरे पद से चुनाव लड़ते हैं। आइए हम सबसे पहले निरंजन से बात करेंगे कि वो शुरू से लेकर लास्ट तक अपना मुस्कुराहट ऐसे बरकरार रखे हैं और आगे रखे रहेंगे। सबसे पहले मुखिया जी आपका स्वागत है और हमारे टीम के तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई।
आपके पूरे टीम को भी हमारे तरफ से बहुत बहुत हार्दिक बधाई है और इस पांडेपुर की देवतुल्य हमारे भाग्य विधाता हमारी जनता को हमारे तरफ से स्वागत है, सम्मान है, बहुत बहुत बधाई है कि उन लोगों ने पांडेपुर पंचायत का प्रतिष्ठा बढ़ाने का कार्य किया है, दरौंदा प्रखंड का प्रतिष्ठा बढ़ाने का कार्य किया है। और मैं अपने पंचायत के चाहे किसी भी पद से पंच हो या वार्ड हो, मुखिया हो, सरपंच हो, समिति हो, सभी नवनिर्वाचित प्रतिनिधियों को दिल से हार्दिक अभिनंदन करते हैं। और हारे हुए जितने हमारे भाई बहन हैं उनको भी ताहे दिल से स्वागत करते हैं, हार्दिक अभिनंदन करते हैं। मैं बता देना आपके चैनल से चाहता हूं कि हमारे पांडेपुर के जो प्रत्याशी हारे हुए हैं वो नहीं समझे कि हम हारे हुए हैं। आपके छोटे भाई बड़े भाई नवनिर्वाचित हुए हैं, आपको कहीं सम्मान के गौरव में कमी नहीं आने देने का कार्य करेंगे। आपका जो आदेश होगा मैं उस आदेश को मानते हुए विकास के पथ पर आगे बढ़ने का कार्य करूंगा।
मुखिया जी, जिस दिन प्रचार प्रसार थमने वाला था उस दिन आप बजरंग बली से आशीर्वाद लिए। बजरंग बली आपके ऊपर ऐसे बने रहे जैसे कि सत्रह सत्रह सौ चौरासी मतों से जीत गए। क्या कहिएगा?
तो बजरंग बली को तो बनना ही था, इसलिए कि जब सीता जी का अपहरण हुआ था तो पता लगाने के लिए बजरंग बली ने सात बजरंग बली सात समुंदर पार होकर के लंका में गए और वहीं से विश्व विजेता भ्रष्टाचारी रावण पर का अंत का स्टार्ट हो गया।
हम्म।
उसी तरह इस पांडेपुर की महान जनता ने निरंजन सिंह को निर्वाचित रिकॉर्ड मतों से इसलिए किए हैं कि इस पंचायत का जो राक्षस हैं, भ्रष्टाचारी, उनको उन्हों लोगों उन लोगों ने पुल छाप और बटन दबा करके समाप्त करने का कार्य किया है।
भ्रष्टाचार।
यहाँ के दलाल लोग, हमको पूरी उम्मीद है कि यहाँ के दलाल लोग समाप्त हो जाएंगे। और मेरा निर्णय है, हमने तीन बार मुखिया पद से चुनाव हारा था, चौथा बार लड़ रहे थे। इसका कारण था कि हमने कभी दारू नहीं बटा, कभी पैसा नहीं बटा।
मुखिया जी आप ती, ती, तीन बार से आप चुनाव हार रहे थे आपको उम्मीद थी कि आपको जनता यहाँ पे स्वागत
जी, पूर्ण उम्मीद थी। जब तक पांडेपुर की जनता हमको नहीं पहचानी, पूर्ण रूप से नहीं जानी, तब तक हराती गई। इस बार उन लोगों ने पूर्ण रूप से जान लिया, पहचान लिया।
मतलब असफलता ही सफलता की कुंजी है।
जी जी जी
तो आप उसी उम्मीद पर डटे रहे।
जी जी, उसी उम्मीद पर डटे रहे, पूरा एकदम जोश खरोश के साथ सेवा करने में कहीं कमी नहीं किए।
आपने हमेशा अपने चेहरे पर हमने आपका बेबाकी से हर एक बार इंटरव्यू कवरेज किया। हमारी टीम ने लगातार आपका पंचायत का इंटरव्यू लिया, आपका खासकर आपका। जैसे कि आप हमेशा मुस्कुराहट के साथ, कोई दोष संकोच संकोच के साथ आप इंटरव्यू दिए। आप जैसे नहीं लगता था कि आप हारे हुए हैं, इस बार भी आप हारिएगा या जीतिएगा। इसके पीछे सर कुछ कारण बताइए।
मन में जज्बा जुनून अगर रहेगा तो कभी भी मुस्कुराहट बरकरार रहेगा।
हम्म।
सेवा करने की दिल से हार्दिक मनोकामना होगी तो कभी भी मन नहीं मुरझाएगा।
हम्म।
हार हो या जीत हो, संघर्ष करने वाले व्यक्ति, जैसे देख लीजिए कि एक चाय बेचने वाले पूरा देश का चौकीदार हुआ है, इतना उम्र में वो कोई कभी थकते हैं क्या?
हम्म।
उनसे हमको सीख मिलती है, उनसे हमको एनर्जी मिलती है मोदी जी से कि जब इतने उम्र के आदमी जब इतना कार्य कर सकते हैं तो हम तो नौजवान हैं, हम तो चालीस इकतालीस साल का व्यक्ति हैं, हम क्यों नहीं करने वाले व्यक्ति। जैसे देख लीजिए कि एक चाय बेचने वाले पूरा देश का चौकीदार हुआ है, इतना उम्र में वो कोई कभी थकते हैं क्या? उनसे हमको सीख मिलती है, उनसे हमको एनर्जी मिलती है मोदी जी से कि जब इतने उम्र के आदमी जब इतना कार्य कर सकते हैं तो हम तो नौजवान हैं, हम तो चालीस इकतालीस साल का व्यक्ति हैं, हम क्यों नहीं कर सकते हैं। उन्हीं के पथ पर चलते हुए हमने बहुत मुखिया लोगों का, नवनिर्वाचित मुखिया लोगों का फोन आया कि अरे भाई अभी शपथ नहीं लिए और शिलान्यास कराने लगे, कार्य स्टार्ट कराने लगे।
हम्म। वो ये तो बात हमारे चैनल के माध्यम से कहे थे।
हमने कहा कि अरे भाई हम तो सर्टिफिकेट हमको मिल न गया, इस पंचायत की जनता तो हमको विजय श्री दिला देना, शपथ आए नहीं तो कल होगा ही। मुखिया का अधिकार होता है, जिनको अधिकार मालूम होगा वो न अपना अधिकार का सदुपयोग करेंगे।
तो मुखिया का अधिकार है कि एडवांस काम करवा सकता है, बाद में उसका एस्टीमेट बनेगा, बिल बनेगा, पैसा भेजेगा।
सब मुखिया जी, आप अपना जीत का श्रेय कैसे अपने पंचायत की जनता को देना चाहेंगे जि, जिन्होंने आपको बहुत भारी मतों से आपको विजयी बनाया है?
<laughs> अब बताइए ना, हमारी पूरे पांडेपुर पंचायत देख के मतदाता मालिकों ने अपना सही सेवक चुना है, उनके लिए उन लोगों को बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामना हमारे तरफ से है। देखिए, हर जगह कोई विजय जुलूस निकाला, कोई किसी प्रकार का उत्सव किया, हमने कहा कि नहीं, हमारा कोई उत्सव नहीं होगा, हमारा उत्सव विकास होगा। जब तक हम विकास नहीं करेंगे तब तक किसी प्रकार का विजय जुलूस नहीं निकालेंगे। सात आदमी मुखिया प्रत्याशी थे, आठ आदमी, आठ आदमी में हमारे सात भाई पराजित हुए हैं। तो हमने कहा कि भाई हमने तो हार का मुंह देखा है, हमने हार का तकलीफ उठाया है। उसी तरह महसूस करते हुए हमने कहा कि नहीं, किसी भी प्रत्याशी को हमारे किसी भी कार्य से ठेस नहीं पहुंचना चाहिए, दिल में चोट नहीं पहुंचना चाहिए। इसी उद्देश्य से हमने किसी प्रकार का जुलूस उत्सव नहीं मनाया।
इसलिए कि आप उस दौर से गुजरे हुए हैं।
जी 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 जी।
तो मुखिया जी, जिस तरह जनता आप पे विश्वास करके भारी मतों से आपको विजयी बनाई, आप उनकी उम्मीदों पर कैसे खरे उतर पाइएगा?
जी। जी, उनके उम्मीदों पर तो खड़े उतरने के लिए हमने प्रोग्राम कर लिया है कि शपथ हो जाए, हम एसपी साहब से मिलेंगे, हम डीएसपी साहब से मिलेंगे, हम थाना प्रभारी से मिलेंगे, मिल करके चौकीदार लोगों का मीटिंग करेंगे। अब सबसे प्रथम हमारा अभियान है कि जो सरकार ने दारूबंदी की है तो कम से कम इस पंचायत में उसको हम पूर्ण रूप से सफल बनाएं। और इसी तरह देखा देखी पूरा जिला के मुखिया लोग लगेंगे तो पूरा जिला में डीएसपी साहब से मिलेंगे, हम थाना प्रभारी से मिलेंगे, मिल करके चौकीदार लोगों का मीटिंग करेंगे। अब सबसे प्रथम हमारा अभियान है कि जो सरकार ने दारूबंदी की है तो कम से कम इस पंचायत में उसको हम पूर्ण रूप से सफल बनाएं। और इसी तरह देखा देखी पूरा जिला के मुखिया लोग लगेंगे तो पूरा जिला में पूर्ण रूप से दारूबंदी बंद होने में सफल होगी। अगर जो चौकीदार के क्षेत्र में बिकेगा पहले उनको समझा करके मौका दियाएगा, नहीं तो उन लोगों को बैठ करके एसपी साहब के यहाँ सस्पेंड कराने का काम करेंगे।
मुखिया जी, आपने एक स्कूल खोला है और जैसे कहा जाता है कि एक स्कूल खुलता है तो संसार के कई जेल खाने बंद होते हैं, इस पे भी आप कुछ विचार रखिए।
जी, इस पर विचार है कि जब शिक्षा हो जाएगी तो विकास हो जाएगा, अच्छे रास्ते पर चलने के लिए मार्गदर्शन मिलेगा। तो शिक्षा की अभाव के चलते चोरी चमारी, मार पीट जेलखाना जाना पड़ता था। तो जब शिक्षा शिक्षित कर दिया जाएगा क्षेत्र के लोगों को तो ये सब तो समाप्त हो जाएगी, विकास के रास्ते पर लोग चलने लगेंगे।
मुखिया जी, आपके साथ काफ़ी समर्थक भी आपका सहयोग दिए, योगदान दिए और आपके साथ एक और हम अपने कैमरा पर्सन से कहेंगे कि उधर घुमाए, बजरंग बली की तरह इनका कंधा से कंधा मिलाकर साथ दिए, लगातार इनके साथ बने रहे। आइए इनसे हम बात करेंगे। आपने मुखिया जी का कंधा से कंधा मिलाकर चला पूरा पंचायत चुनाव भर, कैसे धन्यवाद देना चाहेंगे पंचायत की जनता को?
देखिए, हम आज नहीं लगे हुए हैं, जब से मुखिया जी चुनाव लड़ रहे हैं तब से हम कंधा में कंधा भाई के तरफ मिला करके रहते हैं।
हम्म। आपने हमारे इंटरव्यू में भी चिताया था कि इस बार दारू और पायल और छागल नहीं चलेगा।
तो, तो नहीं चला। दारू पागल पायल छागल कहाँ चला, सिर्फ विकास चला।
हाँ। हम्म।
तो देखिए सब लोग जश्न मनाया, हम लोग रोड का शिलान्यास करके जश्न मनाए।
तो मतदान
जहाँ आज तक ले वहाँ हरिजन टोला में रोड नहीं था तो हम लोग रोड का काम से शिलान्यास कर दिए, तो वो हम लोग का जश्न हुआ।
हम्म।
हम लोग बोले थे ना आपसे जो विकास हम लोग का वादा है, तो विकास हम लोग करेंगे, वही हम लोग विकास किए हैं। अब विकास का रफ्तार आप आते रहिएगा, देखते रहिएगा, पूरा जनता को मान सम्मान में कहीं कमी नहीं आएगी। और सारा काम हम लोग जो वादा किए हैं, वादा वादा किया है तो वादा करके निभाना, ये बात आप जानते हैं ना, नहीं टूटेगा।
वादा तो टूट जाएगा नहीं ना?
नहीं
देखिए
आ?
टूटेगा।
ग्यारह तारीख को हम लोग वादा किए थे हरिजन टोला में, तो वादा हम लोग का पूरा हुआ। फर्स्ट वादा हम लोग वहाँ से पूरा हुआ और वादा हम लोग को टूटने वाला नहीं है।
और एक बात और बताइए, मुखिया जी के साथ आप आगे भी बने रहिएगा?
बोलिए। एकदम जब तक ले मुखिया जी हैं तब तक ले हम उनके साथ बने रहेंगे। हम छोटे भाई के तरफ में बराबर रहते हैं, सब लोग हमको बाबा नहीं जानते हैं, बोलते हैं जो उनके भाई हैं, अब बने रहेंगे,
हाँ। अच्छा। आइए अब आखिरी में और एक बात और बताइए, मुखिया जी के साथ आप आगे भी बने रहिएगा?
हम लोग को टूटने वाला नहीं है। बोलिए। एकदम जब तक ले मुखिया जी हैं तब तक ले हम उनके साथ बने रहेंगे। हम छोटे भाई के तरफ में बराबर रहते हैं, सब लोग हमको बाबा नहीं जानते हैं, बोलते हैं जो उनके भाई हैं, अब बने रहेंगे।
हाँ। अच्छा। आइए अब आखिरी में एक बार और मुखिया जी के पास चलते हैं और आखिरी में पंचायत वासियों से एक बार फिर धन्यवाद लेने की कोशिश करेंगे। मुखिया जी, एक बार और अपने पंचायत वासियों को दिल से धन्यवाद देने का कष्ट।
जी जी, तो हमने बोल दिया है कि पहले शपथ ग्रहण हो जाए, उसके बाद पांडेपुर पंचायत के बीच सेंटर में एक ऐतिहासिक फील्ड है, सिन्हा फील्ड, छः बीघा से ऊपर का है।
हम्म।
उसी फील्ड में वहाँ पंडाल लगवा करके और पांडेपुर की मतलब अपने देवतुल्य मतदाता लोगों को वहाँ बुला करके सम्मानित करने का, सम्मान देने का कार्य करेंगे। इसलिए अभी हमने कोई डेट फिक्स नहीं किया है, जा रहे हैं बीडीओ साहब से डेट सुनिश्चित हमको जानकारी नहीं है, करने जा रहे हैं कि शपथ ग्रहण किस तारीख को होना सुनिश्चित हुआ है और शपथ ग्रहण के बाद डेट को फिक्स करके और सिन्हा फील्ड पर भव्य रूप से आप लोगों को बुलाया जाएगा और भव्य रूप से जनता सम्मान समारोह करा करके हमारे पूरे पंचायत के सभी माता बहनों, गार्जियन, नौजवान साथियों को सम्मान दिया जाएगा।
हमारे मीडिया टीम को आप कैसे धन्यवाद दीजिएगा जिन्होंने आपका क्षेत्र को एकदम प्रतिष्ठा का दिखाने का काम किया, सच्चाई दिखाने।
देखिए, धन्यवाद तो है ही है, लेकिन सौ परसेंट धन्यवाद नहीं है, इसलिए कि आप लोगों को डोर टू डोर जा कर के जो कुकृत्य हुआ था उनको आप लोगों ने उजागर नहीं किया घूम करके। खैर, आप लोगों की मजबूरी भी थी कि पंचायत में दो सौ तिरानवे पंचायत है, सभी पंचायत में जा कर के और कुछ ना कुछ दिखाना है, जो असली मुद्दा है उसको उठाना है। आप लोगों ने उठाने का कार्य किया है, लेकिन हमारे एथी से आप लोगों को बहुत बहुत बधाई है। लेकिन हम चाहेंगे कि आप लोग नौजवान हैं, जो गलत करता है उसको चौथा स्तंभ है मीडिया, उसके माध्यम से आप लोग पुरजोर रूप से उठाने का कार्य करेंगे।
अब मुखिया जी, ये जो आप सवाल कर रहे हैं तो इस ये, इस गलती को हम एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन ये पाँच साल आपका कार्य को हम दिखाएंगे, डोर टू डोर दिखाएंगे।
जी। जी। एकदम दिखाना है, डट के डट के चढ़ के रहना है। अगर हमसे किस कोई भी कमी होती है तो उसको बढ़ चढ़ के दिखाना है, ताकि हम और सजग होखें और मजबूत होखें, अपने कमी को दूर करें।
हमसे बात करने के लिए मुखिया जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, जिन्होंने आप कीमती समय निकाल कर हम जी हमसे बात किए, अपना कीमती समय दिए, बहुत बहुत धन्यवाद।